Hi guys, welcome back to another video. HPPSC research officer का एग्जामिनेशन 15 मई 2024 को कंडक्ट करवाया गया। इसका हम PAPER-1 डिस्कस करेंगे। इसमें HP GK और इंडिया जीके के 30 क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो इन क्वेश्चंस को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जो आपके पीजीटी के एग्जामिनेशन में आपकी हेल्प करेंगे। और ये क्वेश्चंस एलाइड सर्विसेज की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है, एलाइड और एचएस। शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, which following valley of Himachal Pradesh is not matched correctly. तो बल्ह वैली मंडी में है, करेक्टली मैच्ड है। सांगला वैली किन्नौर में है। पिन वैली कुल्लू में नहीं है, ये लाहौल स्पीति में है। तो स्टेटमेंट 3 यहाँ पे करेक्टली मैच नहीं है। चुराह वैली चंबा में है, बिल्कुल करेक्ट है। पहली, दूसरी और फोर्थ ये बिल्कुल करेक्ट मैच है। थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, ये करेक्टली मैच नहीं। अगला क्वेश्चन है question number third, identify the lake of Himachal Pradesh which is located at the highest altitude from the following. तो यहाँ पे झीलें दी गई हैं, आपको बताना है कि कौन सी झील सबसे हाई एल्टीट्यूड पे है। पहली है नाको झील, नाको लेक डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में है और इसका एल्टीट्यूड है 3662 मीटर एबव सी लेवल। इसके बाद है कालासर लेक, कालासर लेक मंडी में है और इसका एल्टीट्यूड है 1755 मीटर। थर्ड है चंद्रकूप लेक, चंद्रकूप लेक चंबा में है और इसका एल्टीट्यूड है 3450 या 3450 मीटर। और फोर्थ है श्रृंगतिंगु लेक, इसे श्रृंगतुंग लेक, इस ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है, श्रृंगतुंग लेक डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है और इसका एल्टीट्यूड 4200 मीटर है, 4200 मीटर एबव सी लेवल। तो सबसे ज़्यादा एल्टीट्यूड यहाँ पे श्रृंगतुंग लेक का ही है, 4200 मीटर। सो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, श्रृंगतुंग लेक, ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourth, which following district of Himachal Pradesh had more female rural population than man as per census 2011। निम्नलिखित में से जो जिले दिए गए हैं इनमें से ग्रामीण महिलाओं की पॉपुलेशन पुरुषों की अपेक्षा ज़्यादा है किस जिले में? तो यहाँ पे मंडी जिले में ग्रामीण महिलाओं की पॉपुलेशन अधिक है पुरुषों के मुकाबले। पुरुषों की पॉपुलेशन यहाँ पे 4,66,000 के समथिंग है और वहीं पे महिलाओं की पॉपुलेशन यहाँ पे 4,71,000 समथिंग है। ओके, तो महिलाएं की संख्या यहाँ पे अधिक है, ग्रामीण महिलाओं की यहाँ पे बात हो रही है, पूछा था ग्रामीण महिलाएं की रूरल पॉपुलेशन। सो इसमें ऑप्शन बी करेक्ट होगा, मंडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifth, identify the rank of Himachal Pradesh of the total its total geographical area in India in 2022 from the following. The rank of Himachal Pradesh of the total geographical area in India is seventeenth, seventeenth rank है हिमाचल प्रदेश का भारत में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, 17वां।
अगला क्वेश्चन है question number six, which following is the increase of correct percentage of Himachal Pradesh gross state domestic product as at current prices in 2022-23? The increase of current percentage of Himachal Pradesh gross state domestic product at current prices is 10.7%. Option A is correct, is according to 2022 and 2023. Okay, 10.7%. अगला क्वेश्चन है question number ninth, which following location of the Adi Brahma temple is correct in Himachal Pradesh? Adi Brahma मंदिर की लोकेशन क्या है हिमाचल प्रदेश में, किस लोकेशन में है Adi Brahma temple? Adi Brahma temple district Mandi और कुल्लू की बाउंड्री पर है, खोखन नामक स्थल पे। Okay, Khokhan, option C correct होगा, खोखन में है आदि ब्रह्मा टेम्पल। आपने खोखन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी पढ़ी है जो कि डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। ओके, तो ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में आता है क्योंकि खोखन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है, तो खोखन में ही है आदि ब्रह्मा टेम्पल। अगला क्वेश्चन है tenth question, from which following state of Himachal of India Himachal Pradesh density of population per square kilometre was less as per census 2011। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछते हैं कि 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जो जनसंख्या घनत्व है, पॉपुलेशन डेंसिटी है, वो भारत के किस राज्य से कम है? तो ये जो ऑप्शन में दिए गए हैं राज्य, इनकी अगर पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें तो पहले हिमाचल प्रदेश की पॉपुलेशन डेंसिटी जो 2011 की सेंसस के अनुसार है वो है 123, ओके 123 है। अगर अरुणाचल प्रदेश की पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें तो यहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी है 17, केवल सत्रह, सत्रह लोग रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर में। मेघालय की पॉपुलेशन डेंसिटी है 132, मणिपुर की पॉपुलेशन डेंसिटी है 128 और सिक्किम की पॉपुलेशन डेंसिटी है 86। तो यहाँ क्वेश्चन में पूछा है कि हिमाचल प्रदेश की किन राज्यों के पॉपुलेशन डेंसिटी से कम है हिमाचल प्रदेश की, तो यहाँ पे मेघालय के भी ज़्यादा है 132 है और मणिपुर की भी 128 है, हिमाचल की क्योंकि 123 है तो इन दोनों से कम है हिमाचल प्रदेश की। तो ये दोनों ही ऑप्शन सही हो गए, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी, जिस प्रकार से इन्होंने ये क्वेश्चन पूछा है। तो यहाँ पे ये दोनों क्वेश्चन, दोनों ऑप्शन जो है इन दोनों स्टेट्स की पॉपुलेशन डेंसिटी हिमाचल प्रदेश से ज़्यादा है। तो देखना होगा कि ये क्वेश्चन स्क्रैब होता है या इसका कौन सा आंसर करेक्ट दिया जाता है, क्योंकि यहाँ पे दोनों ही ऑप्शन में जो है मेघालय और मणिपुर की पॉपुलेशन डेंसिटी हिमाचल से ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन है question number eleventh, how many medals have been won by Himachal Pradesh University Shimla in Khelo India University Games 2024? Khelo India University Games 2024 में जो हुई, इनमें हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने कितने मेडल जीते? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 में हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने टोटल आठ मेडल जीते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, एट मेडल्स। सबसे ज़्यादा मेडल चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने जीते, टोटल सत्ताईस मेडल, सॉरी सत्ताईस नहीं सेवेंटी वन, इकहत्तर मेडल जीते चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने और ये टॉप पे रही। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने टोटल आठ मेडल जीते, जिनमें से दो गोल्ड, चार सिल्वर और दो ब्रॉन्ज। ओके, टोटल आठ मेडल जीते हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स ये आज गुवाहाटी में आयोजित की गई थी, गुवाहाटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, identify the year when Shimla became the capital of British India from the following. Shimla कब ब्रिटिश भारत की राजधानी बनी थी? तो 1864 में, अठारह में शिमला को ब्रिटिश इंडिया की राजधानी बनाया गया था, कैपिटल बनाया गया था। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen, identify from the following authors of Himachal Pradesh who has written the Himavat. Himavat जो पुस्तक है इसके राइटर कौन है, ऑथर कौन है? तो हिमावत पुस्तक के जो ऑथर हैं वो है Nicholas Roerich. Nicholas Roerich correct answer होगा ऑप्शन ए, निकोलस रॉरिक के द्वारा लिखी गई है हिमावत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन में पूछते हैं which following chief minister of Himachal Pradesh had the longest tenure of office. तो लॉन्गेस्ट टेन्योर हिमाचल प्रदेश में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का रहा वाई एस परमार का। वाई एस परमार हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री तो थे ही, ये चार बार मुख्यमंत्री बने, फोर टाइम ये मुख्यमंत्री रहे, चीफ मिनिस्टर रहे वाई एस परमार। पहली बार बने ये उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ छप्पन तक, दूसरी बार ये उन्नीस सौ तिरसठ से उन्नीस सौ सतासठ तक चुने गए, थर्ड टाइम उन्नीस सौ सतासठ से ये उन्नीस सौ बहत्तर तक और फोर्थ टाइम उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक। चार टेन्योर रहे इनके। ठाकुर रामलाल दो बार मुख्यमंत्री रहे थे, एक तो उन्नीस सौ सत्तर में और दूसरी बार उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ तिरासी। शांता कुमार भी दो बार सीएम रहे हिमाचल प्रदेश के। ये पहले सीएम थे जो गैर कांग्रेसी थे हिमाचल प्रदेश में। ये जनता पार्टी से पहली बार चुने गए थे। 1977 से 1980 तक ये जनता पार्टी द्वारा चुने गए थे, पहले नॉन कांग्रेसी चीफ मिनिस्टर थे हिमाचल प्रदेश के। और दूसरा टेन्योर इनका 1990 से उन्नीस सौ बानवे के बीच में रहा, 1990 से उन्नीस सौ बानवे। उस समय जनता पार्टी जो है बीजेपी में चेंज हो गई थी, ओके, भारतीय जनता पार्टी में। और फोर्थ प्रेम कुमार धूमल भी दो बार सीएम चुने गए हिमाचल प्रदेश के, एक तो उन्नीस सौ अठानवे से 2003 और दूसरा टेन्योर रहा इनका 2007 से 2012।
Okay, तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर होगा Y S Parmar, option A. तो क्वेश्चन नंबर 15 है, identify, identify the district of Himachal Pradesh where the Pajhota movement was organised from the following. तो पझौता आंदोलन जो था, पझौता मूवमेंट, ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में ऑर्गेनाइज हुआ था, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में हुआ था ये पझौता आंदोलन 1942 में, और इसे, इस आंदोलन को लीड किया था वैद्य सूरत सिंह ने। वैद्य सूरत सिंह इसके जो है मेन लीडर थे। ये तो 15 क्वेश्चन पूछे गए थे हिमाचल जीके से। इसके बाद इंडिया जीके, नेशनल जीके के क्वेश्चन, सिक्सटीन क्वेश्चन इंडियन पॉलिटी से पूछा गया है, very easy question. Which following articles, article of Indian constitution leads with the fundamental duties of the citizens. Fundamental duties Indian constitution के किस आर्टिकल में दी गई है? तो फंडामेंटल ड्यूटीज आर्टिकल 51 ए में दी गई है, ऑप्शन ए इसमें करेक्ट होगा, आर्टिकल 51 ए। और पार्ट है ये पार्ट फोर, पार्ट 4 में। क्वेश्चन नंबर 17 है, the seventh economic census of India was conducted in, seventh economic census of India was conducted in 2019, option C correct होगा, 2019 में सेवंथ इकोनॉमिक सेंसस कंडक्ट हुई थी भारत में। अगला क्वेश्चन है question number 18, which following is correct about Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin. Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin के बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, सही है? पहली स्टेटमेंट दी गई है, it provides the 1.25 lakh per unit for constructing pucca house in plain area. तो ये स्टेटमेंट गलत है, 1.25 लाख नहीं देते प्लेन एरियाज में, प्लेन एरियाज में 1.20 लाख, एक लाख बीस हज़ार रुपये धनराशि दी जाती है प्लेन एरियाज में पक्का मकान बनाने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत। और it provides 1.30 lakh rupees per unit in hilly areas. तो हिली एरियाज में पैसे ज़्यादा मिलते हैं, यहाँ पे एक लाख तीस हज़ार रुपये मिलते हैं हिली एरियाज में। ओके, तो स्टेटमेंट बी करेक्ट है, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा इसमें। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, the Wangala dance festival belongs to which following state in India, state of India. तो ये जो वेंगाला डांस है, फेस्टिवल है, ये सेलिब्रेट किया जाता है मेघालय में, मेघालय में सेलिब्रेट किया जाता है वेंगाला डांस। ये फेस्टिवल मेघालय में एक ट्राइब है गारो ट्राइब, आपने नाम सुना होगा, इनके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है, गारो ट्राइब द्वारा। सो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट होगा, मेघालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 20, identify the state of India which established the institution of Lokayukta for the first time. The state of India which established the institution of Lokayukta for the first time is Maharashtra. Maharashtra is the correct answer.
ये जो लोकायुक्ता है ये एक एंटी करप्शन एजेंसी होती है, एंटी करप्शन एजेंसी, और लोकायुक्ता को अपॉइंट करता है governor of the state, governor के द्वारा अपॉइंट किया जाता है लोकायुक्ता। और लोकायुक्ता का टेन्योर जो होता है इनकी फाइव ईयर की टर्म होती है, ओके, फाइव ईयर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, in which following mountain range the Thalghat gap is situated. Thalghat gap situated है वेस्टर्न घाट्स में, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, वेस्टर्न घाट्स में आता है थालघाट गैप। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इजी क्वेश्चन भी है। Identify the, identify the society which was founded by the Gopal Krishna Gokhale from the following. Gopal Krishna Gokhale द्वारा कौन सी सोसाइटी फाउंड की गई थी? Gopal Krishna Gokhale was the founder of the Servant of India Society. Servant of India Society की स्थापना की थी गोपाल कृष्ण गोखले ने सन उन्नीस सौ पाँच में। सन उन्नीस सौ पाँच में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी। एग्जैक्ट डेट की बात करें तो बारह जून उन्नीस सौ पाँच को। कहाँ की थी? तो पुणे में की थी, पुणे महाराष्ट्र में। गोपाल कृष्ण गोखले को भारत का, भारत का ग्लेडस्टोन कहा जाता है, भारत का ग्लेडस्टोन कहा जाता है। गोपाल कृष्ण गोखले ये महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु थे। महात्मा गांधी ने अपने राजनीतिक गुरु मानते थे गोपाल कृष्ण गोखले को। और बाल गंगाधर तिलक ने इन्हें डायमंड ऑफ इंडिया कहा था, डायमंड ऑफ इंडिया कहा था बाल गंगाधर तिलक ने गोपाल कृष्ण गोखले को। और गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक गुरु थे M G Ranade, M G Ranade. Mahatma Gandhi के पॉलिटिकल गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले और गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु थे एम जी रानाडे। तो इस क्रोनोलॉजी को याद रखें आप। और बाल गंगाधर तिलक ने डायमंड ऑफ इंडिया कहा था गोपाल कृष्ण गोखले को। तो यहाँ से इतने फैक्ट्स याद रखें आप। अगला क्वेश्चन है question number twenty third, which of the following is correct. ये जियोग्राफी से क्वेश्चन है। तो पहला स्टेटमेंट है the Andaman and Nicobar island are the are in the Arabian Sea. Andaman और निकोबार जो द्वीप समूह है ये अरब सागर में है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह ये बे ऑफ बंगाल में है। और थर्ड सेकंड स्टेटमेंट है Lakshadweep island are in the Bay of Bengal, तो लक्षद्वीप आइलैंड ये अरब सागर में है और अंडमान निकोबार बे ऑफ बंगाल में, ये उल्टा दे दिया है यहाँ पे, तो दोनों स्टेटमेंट गलत है। थर्ड स्टेटमेंट है Lakshadweep has the largest number of islands, ये स्टेटमेंट भी गलत है। लक्षद्वीप के पास लार्जेस्ट नंबर ऑफ आइलैंड नहीं है, लक्षद्वीप के पास टोटल बत्तीस सॉरी छत्तीस आइलैंड है।
बत्तीस स्क्वायर किलोमीटर लक्षद्वीप का जो है पूरा एरिया है, क्षेत्रफल है और इसके छत्तीस आइलैंड है। Andaman Nicobar has the largest number of islands, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। अंडमान निकोबार के पास लार्जेस्ट नंबर ऑफ आइलैंड्स है। कितने आइलैंड्स है? टोटल पाँच सौ बहत्तर आइलैंड्स है अंडमान निकोबार के। और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह ये बे ऑफ बंगाल में है। तो इसमें स्टेटमेंट फोर्थ करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty fourth, identify from the following countries which has become the third largest economy of world. Third largest economy of the world is Germany. Germany तीसरे नंबर की इकोनॉमी बन चुका है। कनाडा टेंथ नंबर पर है, इंडिया फिफ्थ नंबर पर है। इंडिया का रैंक फिफ्थ है इकोनॉमी में, वर्ल्ड इकोनॉमी में। पहले नंबर पर यूएसए है, United State of America first economy है। सेकंड पे चाइना है, सेकंड चाइना का है। थर्ड पे जर्मनी है, फोर्थ पे जापान है, फोर्थ नंबर पे जापान है और फिफ्थ पे इंडिया है। फर्स्ट पे यूएसए है लार्जेस्ट इकोनॉमी में, सेकंड पे चाइना, थर्ड पे जर्मनी है और फोर्थ पे चला गया है जापान और फिफ्थ पे है हमारा प्यारा भारत। टेंथ नंबर पर है कनाडा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, in which following city the second summit took place between the US president and the North Korean leader. दो जो सेकंड समिट हुई थी यूएस प्रेसिडेंट और नॉर्थ कोरियन लीडर के बीच में, वो हुई थी हनोई में। हनोई में हुई थी ये दो हज़ार उन्नीस में। ये सेकंड समिट थी। फर्स्ट समिट हुई थी सिंगापुर में, फर्स्ट समिट सिंगापुर में हुई थी, सेकंड समिट दो हज़ार उन्नीस में हनोई में हुई थी। तो इस क्वेश्चन का मैं सेकंड समिट पूछा था, तो सेकंड समिट हनोई में, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty six, identify the international day for the prevention of ozone layer from the following. Prevention of ozone layer कब मनाया जाता है? International day for the prevention of ozone layer celebrate किया जाता है सितंबर सोलह को, सोलह सितंबर को। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इसके साथ आप अक्टूबर मंथ के यहाँ से इंपॉर्टेंट डेज चेक कर सकते हो। International day of non violence मनाया जाता है दो फरवरी को, एक सॉरी दो अक्टूबर को। एक अक्टूबर को मनाया जाता है international music day. World world teacher day celebrate किया जाता है पाँच अक्टूबर को। नेशनल टीचर डे कब सेलिब्रेट किया जाता है आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। National teachers day. International girl child day celebrate किया जाता है eleventh of October. Tenth of October को सेलिब्रेट किया जाता है national post day. World mental health day celebrate किया जाता है टेंथ ऑफ अक्टूबर को।
अगला क्वेश्चन है question number twenty seventh, from sorry which following country is matched correctly with the medals in World Athletics Championship 2023। World Athletics Championship 2023 में मेडल्स किस कंट्री ने कितने जीते हैं, आपको सही मैच बताना है। तो सही मैच है इनमें से यूएसए का, यूएसए ने उनतीस मेडल टोटल जीते हैं 2023 में वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में। कनाडा के 15 मेडल बताए हैं, ये गलत है, कनाडा ने 6 मेडल जीते थे, यूएसए ने उनतीस मेडल जीते थे। केन्या ने टोटल 10 मेडल जीते थे और स्पेन ने टोटल 5 मेडल जीते थे वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में। तो यहाँ पे केवल ऑप्शन सी करेक्ट दिया गया था, यूएसए टोटल 29 मेडल। अगला क्वेश्चन है question number 28, identify from the following the correct number of European Free Trade Association. European Free Trade Association के टोटल मेंबर्स कितने हैं? तो यूरोपियन फ्री ट्रेड और एसोसिएशन के टोटल मेंबर्स जो हैं ये चार मेंबर्स हैं, four members, option B correct होगा। इसके जो चार मेंबर हैं free trade European Free Trade Association के वो हैं, तो फर्स्ट है आइसलैंड, आइसलैंड, नॉर्वे, थर्ड है स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड और फोर्थ है, फोर्थ स्टेट है Liechtenstein. Iceland, Norway, Switzerland and Liechtenstein. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस, of the following who has won the best actress Oscar Academy Award in 2024? So Emma Stone won the best actress Oscar Academy Award in 2024, option A इसमें करेक्ट होगा, एमा स्टोन। और लास्ट क्वेश्चन है question number 30, identify from the following countries which is the first NATO member to suspend its embassy in Russia in 2023। वो कौन सी कंट्री थी कंट्री थी 2023 में जिसने रशिया में अपने दूतावास को, एम्बेसी को सस्पेंड कर दिया था 2023 में। तो ये नाटो कंट्री थी आइसलैंड। आइसलैंड कंट्री ने अपना दूतावास रशिया में सस्पेंड कर दिया था 2023 में। तो ये फर्स्ट नाटो कंट्री के मेंबर थी। अगर बात नाटो की करें तो नाटो की फुल फॉर्म होती है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास को, 1949 को इसकी फॉर्मेशन हुई थी। अगर एग्जैक्ट डेट की बात करें तो फोर्थ अप्रैल, फोर्थ अप्रैल 1949, चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नाटो की फॉर्मेशन हुई थी। और इसका जो हेडक्वार्टर है, इसका हेडक्वार्टर जो है वो बेल्जियम में है, Belgium. Okay, so that's it. ये थर्टी क्वेश्चंस पूछे गए थे HPPSC RESEARCH OFFICER के एग्जामिनेशन में। ये PAPER-1 था, इसके हिंदी और इंग्लिश अभी के ट्वेंटी क्वेश्चंस बच जाते हैं, इनको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। इस पीडीएफ का लिंक आपको मिल जाएगा Telegram पे, ये पीडीएफ आपको Telegram पे अवेलेबल हो जाएगी, तो Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही आप WhatsApp चैनल भी हमारा ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Thank you so much.